हलो स्टुएंट्स आज हम देखने जाने टॉपिक शॉटकट मेथड फॉर अप्लिकेशन ओफ डैफिनेट इंटिग्रल तिक है स्टुएंट देखिए अप्लिकेशन ओफ डैफिनेट इंटिग्रल में हम क्या देखते है एरिया बाउंड बिट्विन कर्व ओके तो यहां पर पर x के positive reaction में यह हमारा parabola होता है और यह straight line passing from origin ठीक है तो मतलब हमें यह area find out करना है ठीक है student तो देखिए कैसे with the help of formula हम विदिन 2 और 3 second में हम यह type question का answer find out कर सकते है ठीक है तो देखिए students हमारे पास formula है ठीक है तो यह formula हमें use करना है क्या है formula हमारा area is equals to 8a square upon 3m raised to 3 square in it ठीक है जब आपका एक curve है parabola y square is equals to 4ax के form में और दूसरा है straight line passing from origin y is equals to mx के form में where m can be any number और a can be any number okay अगर यह दोनों curve है यह दोनों के बीच में जो bounded reason है वो हमें find out करना है तो हमारे पास यह formula है student ठीक है यह formula के help से हम विदिन 2 और 3 second में हम equation को solve कर सकते है अगर आप traditional method follow करोगे student तो आपको equation को solve करने के लिए 3 to 4 minutes बहुत ही easily चला जाता है ठीक है तो भी यह with the help of this formula आप बहुत ही कम time में आपका answer मिल जाएगा ठीक है यहाँ पर मैंने कुछ formula examples लिए आवा students वह आप देखे और समझ यह तो पहला example हमारे पास देखे क्या है the area included between the parabola y square is equals to 4x and the line y square y is equals to 2x ठीक है तो हमारा parabola है और यह straight line passing from origin है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे equation को यह जो curve हमारा यह formula आने के लिए कुछ करेंगे जिसे हमें a मिलेगा और m मिलेगा दोने मिल जाएंगे हम यह formula पूट कर देंगे और हमारा answer आचाएगा ठीक है तो सबसे पहले हमारा जो parabola है देखे श्रूंट कैसे हम solve करते है y square is equals to 4 4x है मुझे a चीए 4 into 1 लिख सकते ह है ठीक है meaning change हुआ नहीं 4x ही है उसका मतलब ठीक है जिसे हमें देखे ए मिल गए is equal to what 1 4 into a into x के फार्म में आ गया ठीक है 4 into a into x ठीक है next दूसरा क्या हमारा line है line क्या हमारा y is equal to 2x तो हमें y is equal to 2m x के फार्म में मिल रहा है तो यह देखे 2 हमारा क्या हो जाएगा m हो area is equal to what a into a square 3m मतलब 2 का cube यहां पर आपको देखे क्या मिल जाएगा 8 2 2 2 4 2 8 8 8 cancel 8 by 3 into 8 तो आपका answer 1 by 3 तो यह देखे students यह हमारा answer है यहां पर 4 option दीए हो हमारे पास तो उसमें से right answer क्या हो जाएगा 1 by 3 तो देखे हमने कैसे within a few seconds में आपको यह answer हमने find out कर लिया तीक है तो यहां पर कुछ बड़ा calculation नहीं है सिर्फ हमें ध्यान रखना है student यह equation जो दो कर दिये वह है हमें यह formula आना है और यह formula याद रखना आपको यह formula याद है within a few seconds में आपका answer आजाएगा तीक है next example देते है student देखे क्या है हमारे पास next example area common to the curve y square is equal to 16x and the y is equal to 2x same question है student यहां पे हमारा जो पैरा बोला है y square is equal to 16x है और यह straight line है y is equal to 2x है तो सबसे पहले हमें क्या चाहिए y square is equal to 4ax के form में हमें इसे convert करना है तो हमें 4 into 4 16 हो जाएगा right तो हमारा देखे यह 4 यह a हो गया और यह x तो हमारा a क्या मिल गया 4 मिल गया अभी जो हमारे पास line दिया हुआ है y is equal to 2x ठीक है हमें जो straight line है वो कौन से form में होना चाहिए y is equal to mx के form में होना चाहिए तो हमारा m क्या हो जाएगा m is equal to this 2 तो हमारे पास a मिल गया m मिल गया अभी हमारे पास जो formula है उसमें put कर दीजे 8 a का square upon 3 into m का cube ठीक है तो यह 8 8 cancel हो जाएगा 16 by 3 तो यह हमारा answer देखे क कैसे हमने find out कर लिया student 16 by 3 तो यहाँ पर हमारे पास चार option है उसमें से right option हमारा 16 by 3 is the right answer okay तो कैसे देखे हम बहुत ही कम time में इसका answer find out कर लेते हैं अगर आपसे इसे traditional method से solve करोगे आपको diagram बनाना पड़ेगा limit find out करना पड़ेगा उसमें integrate करोगे limit put करोगे फिर जाके आपको answer मिलेगा लिकिन यहाँ पर हमने सिर्फ a क्या है m क्या है find out कर लिया उसको compare करके और उ next example देखे है students यहाँ पर क्या दिया हुआ है if the area bounded by the curve parabola and the line is 1 by 3 then find the value of m यहाँ पर कुछ हूल्टा है हमें m find out करने के लिए बोला हुआ है ठीक है यहाँ पर same जैसे हमने formula अप्लाई किया वही formula हमें अप्लाई गाना है तो यहाँ पर देखे है y square is equals to 4 into a into x तो सबसे पहले हम हमें 1 है हमारा 1 है और y is equals to mx है ठीक है यह m तो म ही रहेगा हमें area bounded between two curves दिया वह 1 by 3 है तो यहाँ पर अभी हम formula यूज़ करते area is equals to 8a square by 3m cube area क्या दिया हमें question में ही दिया वा कि यह दूनों का जो bounded between the curve है common area क्या है 1 by 3 है अभी हम इसे solve करेंगे 8 a कै हमारा 1 का square upon 3 m का cube ठीक है तो यह 3 3 cancel हो जाएगा यह m वहाँ पर जाएगा यह m यहाँ पर जाएगा तो mqb is equals to 8 मिल जाएगा तो पीसे आप लिख सकते हो इसका मतलब m देखिए हमारा क्या मिल गया m is equals to what to comparing the equation तो यहाँ पर देखिए हमारा राइट आंसर क्या है सी ठीक है तो देखिए कैसे हम within a few seconds में हमने answer find out कर लिया सभी questions के ठीक है तो सबसे जो अभी आज हम topic देख रहे है उसके लिए आपको फिर से मैं आपको एक recap करना चाहता हूं आपको ध्यान रखना है जो पैरा बुला है आपका यह form में होना चाहिए आपका यह form में होना चाहिए और जो straight line है अपका यह form में होना चाहिए जिसे हमें a और m मिल जाएगा और हम यह formula याद रखेंगे यह formula पूट कर देंगे हमारा answer वी दिना 2 और 3 second में answer find out कर लेंगे तो please students और और भी examples आप यह based यह type के question को try कर यह आपके test book से अगर आपको कुछ भी issue है अप मुझे मेरे video پर comment कर सकते हैं आपका कुछ advice है इसे कर अच्य क्रत कर सकते हैं और video के end में छोड़ा रिक्वेश्च करना चाहँंगा अगर आपको यह video helpful है तो please वीडियो के एंड में छोड़ा से कमेंट करिए मुझे बते हैं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और वेरी इंपॉर्ण अगर आपको ये मेरा चैनल हेल्फूल है तो प्लीज चैनल को जरू सब्सक्राइब कर लिजे श्रेंट्स और आपके जो भी फ्रेंड सरकल है उनको ये आपको डिस्क्रिप्शन में शेयर किया हुआ है आप या फिर आप मेरे प्लेलिस्ट में जा सकते हैं और भी जो बचे हुए शॉटकट मैतोर्स है वो आप देख सकते हैं ओके श्रेंड थैंक्यू